Chaundauli जिले के सदर कोतवाली पुलिस और स्वाट टीम ने अवैध तरीके से तस्करी कर पूर्वोत्तर राज्य में भेजे जाने वाली प्रतिबंधित कफ सिरप की 17,135 बोतलें एक डीसीएम ट्रक से बरामद की हैं। वहीं ट्रक से एक आरोपी को भी गिरफ्तार किया है। प्रतिबंधित कफ सिरप ट्रक में 612 छोटे बड़े क्रोकरी के कार्टून के बीच में छिपाकर ले जाई जा रही थी। एसपी के अनुसार बरामद प्रतिबंधित कफ सिरप की कीमत 50 लाख है और पूर्वोत्तर राज्य में ये जाकर 3 गुने दाम पर बेची जाती थी। इस प्रतिबंधित कफ सिरप का इस्तेमाल नशे के सेवन के रूप में किया जाना था। पुलिस ने मामला दर्ज कर लिया है और आरोपी की निशानदेही पर जो भी सुराग मिले हैं सरगना तक पहुंचने में पुलिस जुटी है।
है कि कुछ राज्यों में शराब आदि की बिक्री प्रतिबंधित है और वैसे भी कई जो लोग हैं वो इस प्रकार की प्रतिबंधित शेड्यूल एच की दवाओं का दुरुपयोग करते हैं, इनसे नशा आदि करते हैं। इन अनुमान है कि क्योंकि ये इस प्रकार छुपा के बिना कागज़ों कर इतनी बड़ी मात्रा में ले जाई जा रही थी, तो यही अनुमान है कि इसको ब्लैक मार्केट में अब्यूज़ के लिए बेचा जाना था।
बता दें कि प्रतिबंधित शेड्यूल एच श्रेणी का कफ सिरप है जो नारकोटिक्स की श्रेणी में आता है और इसका इस्तेमाल नशे के सेवन के रूप में किया जाता है। गिरफ्तार किए गए गिरोह के ऊपर एनडीपीएस एक्ट, गैंगस्टर और गुंडा एक्ट के तहत भी कार्रवाई की जा रही है। डीसीएम ट्रक पर 603 पेटी क्रॉकरी के बीच कफ सिरप की इस खेप को छुपाया गया था। Chaundauli से प्रदीप शर्मा की रिपोर्ट।